ओके क्लास, हम लोग का नेक्स्ट टॉपिक है NASA के जो स्पेस मिशन है, स्पेशली फॉर 23 यूपीएससी के लिए, जो अपकमिंग जो स्पेस मिशन है या रिसेंटली जो last year जो स्पेस मिशन हुए वो पढ़ना। अब NASA ने बहुत सारे मिशन लॉन्च किए, कहीं पे Moon पे किए हैं, कहीं पे मार्स पे किए हैं, कोई कोई asteroid पे किए हैं, तो बहुत सारे मिशन हैं। तो एक एक करके हम डिटेल में पढ़ते जाते हैं। क्यों डायरेक्ट क्वेश्चन आता है स्पेस से, सपोज ऐसा क्वेश्चन पूछ लिया ओसाइरिस रेक्स किससे रिलेटेड है, तो नंबर वन ऑप्शन अगर मैं लिखूँ कि डायनासोर का फॉसिल है तो बिल्कुल आप लगा दोगे कि डायनासोर का फॉसिल है। तो पहले हम NASA के जो स्पेस मिशन है उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। तो पहला मिशन है हमारे पास dart mission, dart. अब dart का फुल फॉर्म अगर आपने गूगल पे डालिएगा dart mission, जैसे ही गूगल पे आप dart mission डालिएगा तो क्या होगा, वैसे ही dart का एक सैटेलाइट जाएगा और एक asteroid को हिट करेगा और आपकी स्क्रीन जो है थोड़ी सी टेढ़ी हो जाएगी। करके देख लीजिएगा, चाहे आप अभी करके देख लीजिए, चाहे dart mission क्लिक करिएगा, DART D A R T DART mission, जैसे ही उस पर क्लिक करिएगा dart mission पे, वैसे ही आपकी एक सैटेलाइट होगा वो जाके एक asteroid को हिट करेगा और जैसे ही वो asteroid को हिट करेगा आपके जो स्क्रीन है गूगल का वो टेढ़ा हो जाएगा। सेम अगर आप ऐसा देखना चाहते हैं तो परसिवरेंस रोवर के साथ भी देख सकते हैं। आप क्लिक करिएगा गूगल पे परसिवरेंस रोवर टाइप करें, परसिवरेंस रोवर पर जैसे ही क्लिक करेगा तो वहाँ पे एक हेलीकॉप्टर, इंजीन्यूटी हेलीकॉप्टर आपको स्क्रीन पे उड़ता हुआ दिख जाएगा। ओके, तो dart mission की बात करें, डबल asteroid रीडायरेक्शन टेस्ट इसका नाम है, डबल asteroid रीडायरेक्शन टेस्ट। अब ये होता क्या है सर? अगर आपने बहुत पहले हॉलीवुड की मूवी में बहुत पहले आर्मेगेडॉन करके एक मूवी देखी हो अगर आपने, उसमें क्या होता है, यही यही दिखाते हैं कि इन केस अगर कोई सा नियर Earth ऑब्जेक्ट या फिर कोई भी एक asteroid Earth से टकराने वाला हो तो उससे कैसे बच सकता Earth. जैसे थ्योरीज बोलती हैं कि हम लोग अभी सर्वाइव कर पा रहे हैं, डायनासोर सर्वाइव नहीं कर पा रहे, उसके पीछे रीज़न भी asteroid को ही मानता है कि एक asteroid आया होगा, Earth को हिट किया होगा, इतना बड़ा इम्पैक्ट हुआ होगा कि डायनासोर सारे खत्म हो गए, राइट। अब ये सर डायनासोर खत्म हो गए तो उस टाइम पे मैमल्स नहीं थे क्या? जैसे हम लोग मैमल्स हैं, मैमल्स नहीं थे? मैमल्स थे, मैमल्स बिल्कुल थे। पर सर फिर ये जो रेप्टाइल्स हैं, मतलब रेप्टाइल्स का मतलब होता है डायनासोर, ये क्यों खत्म हो गए डायनासोर? रीज़न सर, हमने एक्सटर्नल एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग अपनी बॉडी में चेंजेस लेके आ गए, इसलिए हम सर्वाइव कर पाए। इसलिए मैमल्स बोलते हैं ना, सबका टाइम आएगा, तो अब ये हमारा टाइम चल रहा है मैमल्स का, और मैमल्स में भी किसका टाइम चल रहा है? हम लोग मनुष्यों का। ओके, तो ये अपना टाइम है, अपना टाइम चल रहा है अभी, पर किसको पता कब तक, राइट। हमें नहीं पता कि आने वाले टाइम में कोई दूसरा स्पीसीज शायद पूरे वर्ल्ड पर राज करे, we don't know, right.
तो हमें अगर सर्वाइव करना है तो एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग हमें एडॉप्टेशन लेके आने पड़ते हैं। जैसे एग्जांपल और लेता हूँ मैं, ये ये स्टूडेंट पे अगर मान लो स्टूडेंट पे हो जाए, क्या आपने दो चीज़ें सुनी होगी। पहला होता है क्या नेचुरल सिलेक्शन, प्राकृतिक चयन, और होता है क्या सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। ये दो चीज़ें आपने सुनी होगी पहले। नेचुरल सिलेक्शन मतलब प्राकृतिक चयन, हमें एनवायरनमेंट ने, हमें नेचर ने चूज़ किया है। क्यों किया है? क्योंकि हम सबसे फिट थे उस टाइम पे। किसके अकॉर्डिंग? मेंटली फिजिकली नहीं, एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग हम फिट थे। तो ये अपने ऊपर आप अप्लाई कर लो। आपका स्टेट पीसीएस या आपका यूपीएससी आपको क्या चूज़ करेगा, चुनेगा आपको, पर कब? जब आप उसके अकॉर्डिंग क्या हो, फिट हो। आप उसके अकॉर्डिंग अपने बॉडी में एडॉप्टेशन लेके आ जाओ। जो चाहता है एक एग्जाम उसको आप दे दीजिए, वो आपका सिलेक्शन खुद ब खुद करवा देगा। ठीक है, ये बिल्कुल बहुत अच्छी बात है ये। ठीक है, तो DART mission double asteroid redirection test, ये रहा डबल Asteroid रीडायरेक्शन टेस्ट। इसमें क्या किया गया था, एक सैटेलाइट लॉन्च किया dart. इस dart को, इसका जो टारगेट था वो क्या था, Didymos. Didymos पे जाके उसने हिट किया और Didymos का जो Orbit था उसको चेंज कर दिया। ये क्यों किया? ये एक जस्ट अ डेमोन्स्ट्रेशन था कि इन फ्यूचर Earth पर अगर ऐसे बड़े बड़े Asteroid जाके टकराएंगे तो हमारे पास कुछ वेपन्स होना चाहिए ताकि हम उसका जो पाथ है वो चेंज कर सकें। ये तो सर साईफाई मूवी की तरह लग रहा, हाँ बिल्कुल साईफाई मूवी की तरह ही है ये। ओके, पर हमें रेडी रहना है, हमें नहीं पता कि कौन सा Asteroid कब क्या Earth पर टकरा जाए। डेली गिरते हैं हमारे हमारे Earth पर, पर बहुत छोटे हैं। क्यों? Earth का एटमॉस्फेयर के कारण, वो फ्रिक्शन के कारण छोटे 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 होते जाते हैं, डेली गिरते हैं हमारे Earth पर। पर मान लो कोई ऐसा बड़ा आ गया जैसे डायनासोर को ख़त्म किया था वैसा, तो हमारे पास कुछ वेपन्स होना चाहिए। तो उस वेपन्स का एक डेमोन्स्ट्रेशन है NASA ने बनाया है, जिसका नाम है DART mission, double asteroid redirection test. इस ये हिट किया है किसको, डायमॉर्फस को। पहले इसका ओरिजिनल Orbit ये था, उसका जब टकराने के बाद उसका Orbit क्या हो गया, दूसरा हो गया। मतलब हम क्या कर सकते हैं फ्यूचर में, Asteroid जो है उसको चेंज कर सकते हैं उसके पाथ को। ओके, तो हमारा जो dart Mission है इसका जो Asteroid है उसका नाम है डायमॉर्फस। डायमॉर्फस ने क्या किया है, सॉरी आपके dart Mission ने क्या किया, इस डायमॉर्फस को हिट किया। डायमॉर्फस का पहला जो Orbit था वो दूसरा था, हिट करने के बाद उसका जो Orbit है वो चेंज हो गया। ओके, तो ये क्यों कर रहे हैं कि फ्यूचर में अगर कोई Asteroid आए तो हम उसको डिस्ट्रॉय ना कर पाए तो एटलीस्ट हम उसका पाथ जो है वो चेंज कर दें और हमारी जो Earth है वो बच जाए। ठीक है, ये NASA ने करके दिखाया dart Mission. अब NASA के कुछ रोवर्स भी हैं जो बहुत न्यूज़ में रहते हैं, जिसमें एक रोवर्स है जो बहुत ही फेमस है जिसका नाम है परसिवरेंस रोवर। ये रोवर क्या होता है? सपोज अगर ये है कोई भी प्लेनेट, तो प्लेनेट मैंने अगर Earth से कुछ पहुंचाया है जो इस प्लेनेट के आसपास घूम रहा है, उसको बोलेंगे हम लोग क्या, उसको बोलेंगे ऑर्बिटर।
जो प्लेनेट है, प्लेनेट मैंने Earth से कुछ पहुंचाया जो इस प्लेनेट के आसपास घूम रहा है सिर्फ, उसको बोलते हैं ऑर्बिटर, Orbit कर रहा है उसको। लेकिन अगर ऑर्बिटर में से कुछ ऐसे इक्विपमेंट, कुछ मशीन ऐसे निकली जो इसके सतह पर जाके लैंड कर जाए, उसको बोलेंगे लैंडर। उसको क्या बोलेंगे हम लोग? लैंडर। और लैंडर के साथ में अगर छोटा सा और डिवाइस उसकी सरफेस पे चलने लगे रोबोट लाइक, उसको बोलते हैं रोवर। तो पहला क्या पहुंचाते हैं? ऑर्बिटर। फिर ऑर्बिटर से ही निकलता है क्या? लैंडर। और लैंडर से छोटा सा निकलता है रोवर। हमने भी किया है चंद्रयान टू में वो, ओके, पर वो फेल हो गया था मिशन। चलो उसके बारे में बाद में बात करेंगे। तो NASA का एक मार्स का रोवर है जिसका नाम है परसिवरेंस रोवर। तो क्या पूछेगा मैक्स टू मैक्स एग्जाम में कि परसिवरेंस रोवर क्या है? परसिवरेंस रोवर क्या है? NASA का मार्स रोवर। ये कहाँ पे रख पड़ा हुआ है? मार्स पे। मार्स पे काम कर रहा है। अभी 28 27 में NASA ये परसिवरेंस कर क्या रहा है? परसिवरेंस वहां पे सैंपल कलेक्ट कर रहा है। अब 27 28 में NASA एक मिशन लॉन्च करेगा, ये जाएगा कहाँ पे? इस परसिवरेंस रोवर के पास, उसके सैंपल को कलेक्ट करके वापस से Earth पे आएगा। ये NASA का अपकमिंग मिशन है, पर अभी नहीं पढ़ना वो, अभी होगा तब पढ़ेंगे। पर ये परसिवरेंस पहुंच गया है कहाँ पे? मार्स पे। तो आपसे पूछे परसिवरेंस रोवर क्या है, तो मार्स का रोवर है, ओके। अब परसिवरेंस रोवर अकेला नहीं गया था, परसिवरेंस रोवर के साथ में एक छोटू सा हेलीकॉप्टर भी गया था। इस हेलीकॉप्टर का नाम क्या है? इंजीन्यूटी हेलीकॉप्टर। तो इंजीन्यूटी हेलीकॉप्टर और परसिवरेंस रोवर दोनों मार्स पे और NASA के, ठीक है, प्लीज ये ध्यान रखिएगा। आप अगर गूगल पे सर्च करोगे परसिवरेंस रोवर, तो परसिवरेंस रोवर के साथ में इंजीन्यूटी हेलीकॉप्टर, वहां पे क्लिक करिएगा आप, तो वो आपको ऐसे उड़ता हुआ दिख जाएगा, वहां पे पूरी स्क्रीन पे उड़ता हुआ मिलेगा आपको, ठीक है। इसके अलावा NASA के एक ही रोवर नहीं है मार्स पे, NASA के और भी रोवर है, जिसमें एक नाम ये है क्यूरियोसिटी। तो एक है परसिवरेंस रोवर, दूसरा है क्यूरियोसिटी रोवर। तो प्लीज़ ये दो जरूर याद रखना, ये दोनों NASA के मार्स रोवर है, क्यूरियोसिटी और परसिवरेंस। इसके अलावा NASA के और भी मिशन है, जैसे एग्जाम्पल ये रहा ओसाइरिस रेक्स। अगर एक क्वेश्चन पूछे NASA, कोई भी आपका यूपीएससी या स्टेट पीसीएस या एसएससी कि ओसाइरिस रेक्स किससे रिलेटेड है, तो ओसाइरिस रेक्स किससे रिलेटेड है? ये Asteroid बेन्नू Asteroid से रिलेटेड है। ये प्लीज़ ये ध्यान रखना कि बेन्नू Asteroid है। ये बेन्नू Asteroid क्यों पढ़ना है? क्योंकि आने वाले कुछ सालों बाद, हो सकता है पचास सत्तर अस्सी सालों के बाद ये Asteroid हमारे Earth से जाके टकराए, तो इसके बारे में स्टडी कर रहा है NASA. कौन सा मिशन? ओसाइरिस रेक्स। इसने क्या किया, ओसाइरिस रेक्स पे एक मिशन पहुंचाया, ओसाइरिस रेक्स नाम का एक मिशन पहुंचाया बेन्नू Asteroid पे। बेन्नू Asteroid पे गया, सैंपल कलेक्ट किया, सैंपल करके वो लोट भी आ रहा है, 23 के सितंबर तक वो आ भी जाएगा।
ओके, ये NASA का मिशन है ओसाइरिस रेक्स। कौन सा asteroid? बेन्नू asteroid. क्यों? क्योंकि बेन्नू asteroid आने वाले कुछ सालों बाद, हो सकता है पचास से सत्तर अस्सी सालों के बाद ये Earth को क्या करे, टकराए। तो इसलिए हमें बेन्नू asteroid के बारे में इंफॉर्मेशन चाहिए, किस चीज़ से बना है। क्यों? मान लो आने वाले टाइम में बेन्नू asteroid आ जाता है हमारे Earth के पास, हमें इसको हिट करना है, पता चला हमने एटम बम से इसको डिस्ट्रॉय कर दिया, पता चला एटम बम से पूरे Earth पर रेडिएशन फैल गया। तो पहले पता तो होना चाहिए कि asteroid बना किसका है। ओके, तो बेन्नू asteroid से रिलेटेड एक मिशन है NASA का जिसका नाम है ओसाइरिस रेक्स। ओके, ओसाइरिस रेक्स एक मिशन है बेन्नू asteroid. अब सबको पता है, अगर asteroid बेल्ट की बात करें, हम सबको पता है कि asteroid बेल्ट कहाँ पे है? जुपिटर और मार्स के बीच में जो हमारी मेन asteroid बेल्ट है। asteroid asteroid बात कर रहे हो इतना है, तो asteroid मिलते कहाँ है ज़्यादातर? जुपिटर और मार्स के बीच में हमारी क्या है, मेन asteroid बेल्ट। पर आपने फोटो देखा होगा जुपिटर जिस Orbit में घूम रहा है उसी Orbit में एक और asteroid घूम रहा है जिसका नाम है ट्रोजन asteroid. मेन asteroid कहाँ पे है? जुपिटर एंड मार्स के बीच में, उसको बोलते हैं मेन asteroid बेल्ट। पर जुपिटर जिस Orbit में घूम रहा है उस Orbit में ट्रोजन asteroid भी घूमता है। तो NASA ने क्या किया, ट्रोजन asteroid की स्टडी करने के लिए भी एक मिशन पहुंचाया है जिसका नाम है क्या, लूसी। तो ट्रोजन asteroid की स्टडी करने के लिए कौन सा मिशन है हमारे पास? Mission Lucy. Bennu asteroid की स्टडी करने के लिए हमारे पास कौन सा मिशन है? हमारे पास है ओसाइरिस रेक्स। Asteroid को अगर Earth को हिट करेगा फ्यूचर में, उससे बचने के लिए कौन सा मिशन है? मिशन dart. तो NASA के कुछ मिशन है, पढ़ना बहुत जरूरी है। NASA के कुछ अपकमिंग मिशन की बात करें तो ये होगा कुछ asteroid रिलेटेड मिशन। पर NASA का एक और मिशन है जिसका नाम है Artemis, A R T E M I S, Artemis. ये अर्टमिस है क्या? अगर क्वेश्चन आ गया कि अर्टमिस मिशन किससे रिलेटेड है, तो अर्टमिस NASA का Moon मिशन है। अर्टमिस वन होगा, अर्टमिस टू होगा, अर्टमिस थ्री होगा, तीन इसके फेज है या स्टेज बोल लो आप। इससे पहले आपने सुना होगा अपोलो इलेवन ट्वेल्व थर्टीन करके सुना होगा, मूवीज देखी होगी। तो अपोलो के थ्रू NASA ने ही पहले ह्यूमन को Moon पर लैंड करवाया था। आपने नाम भी सुना होगा, ऐसा ह्यूमन, ऐसा मेल जो कहाँ पे गया पहली बार, Moon पर। आप नाम सबको पता होगा, पता है तो प्लीज़ कमेंट करिए आप कौन सा नाम था, राइट। फर्स्ट ह्यूमन जो कहाँ गया, Moon पर। तो Moon पर पहले पहुंचाया था, बहुत पुराना हो गया वो, ठीक है। क्या इंडिया की तरफ से कोई ह्यूमन, इंडिया मतलब इसरो की तरफ से कोई ह्यूमन क्या कभी Moon पे गया है? नहीं, आज तक नहीं गया। क्यों? हमने किसी भी इंसान को ऊपर नहीं पहुंचाया। ऊपर मतलब स्पेस की बात कर रहे हैं, ओके। हाँ, आने वाले टाइम में गगनयान मिशन के थ्रू हम किसी ह्यूमन को ऊपर पहुंचाएंगे, ठीक है। तो NASA क्या कर रहा है दोबारा से, ये तो बहुत पुरानी बात थी, अब दोबारा से चांद पर एक ह्यूमन को पहुंचाएगा, जिस कौन सा मिशन है वो? अर्टमीस के थ्रू। तो अर्टमीस NASA का Moon मिशन है, ठीक है। अर्टमीस कौन सा मिशन है NASA का? Moon मिशन है। Moon मिशन के थ्रू वो इंसानों को कहाँ पे पहुंचाने वाला है? Moon पर। Artemis one, Artemis two, Artemis three. Artemis one इसमें कोई भी ह्यूमन नहीं जाएगा, ये बस एक ट्रायल है। अर्टमीस टू एक बार और चीज़ें देखते हुए आएगा कि भाई और प्रॉपरली इंफॉर्मेशन कलेक्ट करेगा, पर अर्टमीस थ्री में ह्यूमन लैंड करेगा कहाँ पर? Moon पर। और इसमें पहली बार कोई फीमेल भी जाएंगे। आज तक कोई फीमेल Moon पे जाके लैंड नहीं कर पाई है, तो पहली बार इसमें एक फीमेल भी जाएगी आर्टेमिस के। क्वेश्चन कैसे आता है यूपीएससी में रहा है, सिंपल सा क्वेश्चन है। जो Spacecraft है उसका पर्पस बताइए, बस खत्म। जो Spacecraft है उसका पर्पस बताइए, बस खत्म। और ज़्यादा कुछ नहीं पढ़ना होता हमें, डिटेल नहीं पढ़ना होता, ठीक है। तो आर्टेमिस वही है आपका कौन सा मिशन? आपका Moon मिशन। अब NASA का ही एक जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है, ये बहुत बड़ा टेलीस्कोप है। कुछ टेलीस्कोप न्यूज़ में रहते हैं जो पढ़ना रहता है। इवेंट होराइजन टेलीस्कोप पढ़ना होगा आपने, हबल टेलीस्कोप पढ़ा होगा आपने, जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप पढ़ा, तीनों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यूपीएससी के लास्ट का मेंस का क्वेश्चन है James Webb space telescope. Okay, तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने क्या खोज डाला है ऐसा sir? James Webb space telescope बहुत कुछ खोजता है। हमें सबको पता है कि सबसे ज़्यादा सैटेलाइट किसके पास है? सबसे ज़्यादा सैटेलाइट आप बोलोगे सैटर्न के पास, सैटर्न के पास नहीं है, जुपिटर के पास है। चेंज हो गया ये, एक करंट अफेयर है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा सैटेलाइट किसके पास है? जुपिटर के पास। आई थिंक 93, 94 है, 92 के आसपास है, 90 प्लस है। सैटर्न के पास उससे कम है। ओके, ये प्लीज आए। कौन बताया? जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप बताया। जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने ही गैलेक्सी के बारे में और डिस्कवर किया है कि बहुत सारी गैलेक्सीज हैं, उन गैलेक्सीज में क्या क्या हो रहा है, ये सारा कुछ जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप ने ही हमको बताया है क्या कि आने वाले ये जो जुपिटर है, जुपिटर पे भी अरोरा दिखते हैं। जुपिटर पे भी क्या दिखते हैं? अरोरा दिखते हैं। ये अरोरा क्या होता है, अरोरा के बारे में डिस्कस करते हैं। ओके, तो जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है, जेम्स वेब टेलीस्कोप ने हमको बताया कि जुपिटर पे क्या मिला है? अरोरा। अब अरोरा क्या होता है सर? क्या अरोरा हमारे इंडिया में भी कभी दिखा है क्या? ठीक है, तो अरोरा मतलब होता है क्या? आपने सुना होगा अरोरा के बारे में। ये रहा हमारे इंडिया में मिला अरोरा, ये छः तारीख की न्यूज़ है, अभी दो दिन पुरानी न्यूज़, ठीक है। ये रहा अरोरास। जनरली अरोरास मिलते हैं आपको कहाँ? नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे। नॉर्थ पोल पे जो अरोरा मिलता है उसको बोलते हैं अरोरा बोरियालिस, साउथ पोल पे जो अरोरा मिलता है उसको अरोरा ऑस्ट्रियालिस। कैसे याद रखोगे? नीचे ऑस्ट्रेलिया है साउथ में, तो अरोरा ऑस्ट्रियालिस कहाँ पे मिलेगा आपको? साउथ में। और नॉर्थ पे क्या मिलेगा? अरोरा बोरियालिस, ठीक है। तो अरोरा बोरियालिस, अरोरा ऑस्ट्रेलिस। ये अरोरा होता क्या है सर, ये तो समझाइए। ठीक है सर, समझा रहे हैं अरोरा।
कभी आपने इसके बारे में सुना है? ये है सन, सूरज भगवान, यहां से आती है क्या? Solar wind. सोलर विंड जैसे ही आएगी, हमारे अर्थ की जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके कारण ये यहाँ पर जो चार्ज पार्टिकल रहेंगे वो भी क्या हो जाएंगे? चार्ज। सोलर विंड है, सोलर विंड में हम सबको पता है कि हमारे जो नॉर्थ पोल और साउथ पोल है वहाँ पे एटमॉस्फेयर पास में मिलेगा आपको, राइट। तो वहां पर क्या होता है, जो पार्टिकल्स है सोलर विंड के कारण हाईली चार्ज हो जाते हैं, क्योंकि ये खुद हाईली चार्ज पार्टिकल है सोलर विंड में, तो हमारे ये जो पार्टिकल है वो भी क्या होंगे? बहुत ज़्यादा चार्ज हो जाएंगे। तो ये हाईली चार्ज पार्टिकल क्या होंगे, जब हाईली चार्ज पार्टिकल जब होते हैं रिलैक्स, तब वो रिलीज करते हैं लाइट, उसी को बोलते हैं अरोरा। क्या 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 दोबारा बताइए सर, दोबारा दोबारा दोबारा, ठीक है हम बात करते हैं। सोलर विंड, सोलर विंड से आए, सोलर विंड में क्या मिलेंगे? वो बहुत ही ज़्यादा highly charge particle. Highly charge particle मिलेंगे तो ये जाएंगे कहाँ पे? पोल्स पे। पोल्स पे जो भी पार्टिकल्स मिलेंगे उनको क्या कर देंगे वो, वो और भी ज़्यादा एक्साइटेड। वो एक्साइटेड हुए, फिर कुछ टाइम के बाद जब वो काम डाउन होंगे तब वहाँ से निकलेगी क्या? लाइट, जिसको आप बोलते हैं अरोरास, जिसको क्या बोलते हैं? कलरफुल लाइट अरोरास। पर ये हमेशा हाई एल्टीट्यूड पे दिखती है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल पे। पहली बार ऐसा हुआ है, पहली बार लाइफ में हमारे इंडिया में भी अरोरास दिखा है। इससे पहले कभी भी हमारे इंडिया में अरोरा नहीं दिखा। इसलिए अभी दो दिन पुरानी न्यूज़ है, दो से तीन दिन पुरानी न्यूज़ है कि इंडिया में क्या दिखा है? अरोरास। अरोरास क्या है? कलरफुल लाइट, जो हाईली चार्ज पार्टिकल है, जब वो बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड होंगे तब वो फिर बाद में रिलैक्स होंगे, तो रिलैक्स होने के कारण वो लाइट रिलीज करेंगे, जिसको हम अरोरा बोलते हैं। ओके, तो ये रहा अरोरा। जुपिटर पे अरोरा कौन बताया? जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप बताया। एक और मिशन है NASA का, ये लास्ट मिशन है NASA का, इस साल का इंपॉर्टेंट मिशन हमने पढ़ लिया NASA के जितने भी थे। NASA का एक और मिशन है टेम्पो मिशन। अगर क्वेश्चन ये आ गया टेम्पो मिशन किससे रिलेटेड है, तो आप बोलोगे मार्स मिशन है या Moon मिशन है? नहीं सर, ये ना ही मार्स मिशन है ना ही Moon मिशन है। ये टेम्पो मिशन जो है वो है स्पेशली किसके लिए? ये अर्थ के बाहर से सैटेलाइट के थ्रू अगर आपको पता लगाना पॉल्यूशन के बारे में, तो कौन सा मिशन लॉन्च किए आपने? NASA ने टेम्पो मिशन। टेम्पो का फुल फॉर्म है tropospheric emission monitoring of pollution. TEMPO mission किसका है? पॉल्यूशन का। ओके, ठीक है, थैंक यू।